पापो एक महल्मने में मुझे अंगरेजी बोलने वाले मिले कुते हाँ हाँ वो हमारे अंगरेजी को प्रोफेसर थे उनके पाले वे थे आज पास तो पहला आया मुझे देखके बोला हू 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 कौन कौन दूसरा आउ कैसे तीसरा वहाँ है क्यों चौथा बोला शेलेश लोड़ा है अपने घर जा रहा है सब मिलके बोले ओ आज तो वी सीडीज आ गई, सीडीज आ गई, पैंट राइज आ गई वो आडियो कैसे लाना उसे भरवाना गाना नमबर एक, गाना नमबर दो प्रोसेस होता था, एस होनी की कैसे डची नहीं टोनी की अची है लगाई जगड़ा होता था और कभी तूट जायना उल्लच जायना तो बॉल पेन फसा के उसे फिर से सुल जाना और कभी तूट जायना तो खोल के चिपकाना, पूरा प्रोसेस एप अंका देरे कर उड़ रही है और चिपकने में कभी observation देखना जैमनी साब, विश्नु जी अगर चिपकने कभी उल्टी भी चिपक जायना तो उसका भी मज़ा हुठाना कैसा अकसर उल्टी चिपक जाती थी अपने को आथ और उल्टी में भी मज़ा देती दो मज़ा लेते जिन्दगी की न तूटे उल्टी चिपक जाये तो उसका भी मज़ा उठाना वो दर्जी के पास जाना कपड़े सिल्वाना अब तो अब रेडिमेट करिकते हैं अब तो सिल्वाता वो ये डिजाइनर अब तो उस जमाने में तो सब को दर्जी सिलता था वो 38 की मौरी तीन खांदान गुज़जा है उसमें ये स्वच भारत अवियान तभी से चल रहा है लेकि मुझे खुशी है हमारा आलणी मानीर प्रधान मंतरी ने जो स्वच भारत अवियान के पहले नौ जो लोग चुने थे मैं और हमारी टीम उनमें से एक हैं हम प्रतम नौ के मैं हैं मैं हम उनका धन्यवाद गापिद करता हूँ कि हम बहुत अच्छा बेटा इतनी छोटी बच्ची जब आँ से सलाम करती है तो मझे लगता है कि मेरा कुछ कहना मेरा आना सार्थक हो गया तब मेरी इक पंक्ती मुझा आती है कि जमाने में कुछ तो अच्छा रहने दिया जाए इन बच्चों को सिर्फ बच्चा रहने लिए लगा क्योंकि छत नहीं रहती डेलीज नहीं रहती दीवारो दर नहीं रहता घर में बज़र्ग ना हो तो घर घर नहीं रहता क्या बात है कैसर चिपकाना उLTी चिपक जाए तो उसका में मज़ा उठाना अगली पंक्ति मैं अक्सर भूल जाता हूं तब सुनाता हूं वो कैसे डाना और उल्टी चिपक जाये तो उसको फिर से चिपकाना क्योंकि क्या है जब कविता है जो है वो कई बार इतनी ऐसी हो जाती है दिल के करीब और ये देखो आप ये देखो मेरा मैंने एक जेंट एर्वेस की यात्रा में जो ट्रे में जो कागज आते हैं उस पर कविता लिखी थी और ये कागज मैंने आज तक नहीं छोड़ा चीज पुरानी हो जाया तो क्या छोड़ दी जाती है रची तो पहली बार इसी पर गई है ऐसी बात चैसी बात है आप कुछ और अर्थ लगा रहे हैं मैं वो नहीं कह रहा हूं बात कर जलत अर्थ ना लगा है आप दुर्ग से आए हैं मैं जागता हूँ ऐसा अर्थ मत लगा दीपक जी ऐसा दीपक जी है न यह पैचान गया मैं दीपक जी ऐसा थोड़ी है क्या गई ते कवित हाँ तु देख यारे किदर गई आगे ने कोई भी पन्ना खोल दे तो क्या ऐसा थोड़ी है कि ठाल पूजा कर लेके चले आई है फ्राला के थोड़ा मांगे आप जरज़त तो जरज़त तो जरज़त रहनी चाहिए यह संस्कृती है यह संस्कृती है हमी थामे में इन गिरती वी दिवारों को मैंने कागस की खुश्पू मुझे बहुत अच्छी लगते जिस कागस में लखा वो ही साथ रखता हूँ मैं फोटो स्ट कराकर रख सकता हूँ लेकिन क्या फायदा साथ यह यह मैं इन्हें अपने माबाप मानता हूँ मैं पिछले दिनों एक कारिक्रम में गया एक धर्म का कारिक्रम था बापू मुझे बहुत कहा गया आप धर्म पर कविता हैं सुनाई है मैंने नहीं सुनाई साथ मैंने कत नहीं सुनाई इसलिए नहीं सुनाई कि मैंने सिर्फ एक वाकि कहा कि मैं धर्म पर कविता इसलिए नहीं करता है क्योंकि कविता मेरा धर्म है तब सुनाता हूँ वो ट्रेन में हाँ वो आडियो कैसे भरमाना जाने को फिर से भरमाना चत पे जाना एंटेना से लाना वो लाइबरेरी में जाकर अख़बार देखना सर्दियों मेंगिती के पास हाथ सेखना वो ट्रेन में अपना बिस्तर साथ ले जाना साथ लायावा खाना खुद भी खाना साथ वाले को भी खिलाना उस जमाने को याद कीजिए साब हम खाना लेकर जाते हैं आज जगे जगे लिखाता है अंजान आदमी के हाथ से नखाएं जहर हो सकता है मेरे साथ बैटने वाला परिवार होता था आज साथ बैटने वाला अपराधी हो गया तब मैं कहता हूँ हमने क्या-क्या बदल लिया टेन में लाया खाना साथ में खाना खुद भी खाना, साथ वाले को भी खिलाना वो एक ही कमरे में साथ भाई बैनों का रहना वो एरोप्लेन को हवाईजाज कहना अगली पंक्ती बापू मैं ख्षमा चाते हैं कहना चाता हूँ क्योंकि मैं आपकी उपस्थिती में कह रहा हूँ पंक्ती थोड़ी ऐसी वैसी है लेकिन चाते है क्योंकि हम अंदोस्तानी इतने पाकंडी है थे हम सब ने ये किया है लेकिन सुीकार नहीं करते है पापु तब मैं कहना चाथा हूँ आपसे खशमा मंगते हैं गते हूँ आपकी उपस्ती तुम्हाँ नहीं मांगता ऎपकी पावन उपस्ती है इसलिए एक शमाय चाहता हूं क्योंकि पंक्ती थोड़ी ऐसी वेसी है मतलब खराब नहीं यह लेगिन सथ्य खराब भी होता है और सथ्य अक्सर खराब होता है वो ट्रेन में लाया वह विस्तर साथ में लाना साथ लाया पराता है अचार खुद भी खाना साथ वाले को भी खिलाना वो टूशन पर पास वाली लड़की का जान बूच कर पांव से छूना मैंने इसलिए का मौनोच साथ कि ये पंक्ती में जहां भी कहता हूं एकदम खामोशी चा जाती है तो कि हर आदमी ये जताने की कोशिश करता है कि उसने ऐसा नहीं किया हम इतने पाखंडी है बापो जो भी ये कह रहा है कि उसने ऐसा नहीं किया या तो जूट बोल रहा है या बीमार है और आप अपनी अपनी पत्नियों पे तो बिलकुल प्रभाव जमाने की कोशिश मत करो कि टूशन पे वो भी गई नहीं सत्य है युशन पे इतने पाकंड ही होते हैं हम लोग बाबू मैं बस में जा रहा था एक आदमी बैठा उसके पास में खाली सीथ एक बिचारा भदर पुरुश आया बोले खाली नहीं सवारी बिचारा चला गया दो मिट बाद एक खुबचुरत सी महिला आई शाबिना जी और उसने आके का सीथ हाँ तुरन बिच वही पुरुश लोट के आया मौनोच सा बोले यही है आपकी सवारी मेरी वाइफ है यह पाखन नहीं पाखन नहीं है इसको अपनी साइकल उसकी खुबचुरत लूना यह किन मानी यहाँ नहीं मैं पहला वाहन मेना लूना लिया था आज मैं चाहे मरसलीस चलाता उँ चाहे ओर्डी चलाता उँ अफ्सट यह कहता है मैं वहाँ से बाहर आई नहीं पाया वो अपनी साइकल उसकी खुबसूरत दूना वो रोज मंदिर जाती है इस चक्कर में अचानक आस्तिक हो जाना वो रोज मंदिर जाती है इस चक्कर में अचानक आस्तिक हो जाना वो हर चीज़ खरीद के पहले स्वास्थिक बनाना वो शादियों में जाने पर वो बिना किसी सामान के घर घर खेलना वो शादियों में जाने पर पाँच-पाँच कोल्डरिंग उन्डेलना वहीं मिलता था शादियों में जाए कोल्डिंग की टेबल वहापन ए देना दो के बाद जब वह आँख दिखाता था ए वो मंगा रहा है महले में कौन सा कोल्डिंग कोका कोला फेंटा आज के बच्चों को नसीब है हमारे तो पूरे महले माई लग यू रसना एक बालती पानी एक पैकेट रसना डेड़ किलो शक्कर पूरा महला साफ और हमारे महले में तो इतना ओरेंज रसना पिलाया गया है मुझे कि मरी जबान भगवा हो गई है लोग कहने लगे इसका जबान सामपरदाइक है राजनिती इस तरह से भी बात की जा सकती कुछ और करने की आवर्शक्ता नहीं है क्या बात है वो शादियों में जाने पर पाचपाच कोल्डिंग उडेला वो रात में दादा जी के पाफ दबाना और अगली पंक्ती मैंने किये मुझे नहीं मालू मैं तो आप मैं मुंबई में रहता हूँ आप लोग भी अपने पने शेहर में जाने में गाउं में पला भगा इसलिए अगली पंक्ती का सुख मुझे पता है वो क्या होता है सोजिन दुबेजी तुमने भी किया होगा तुम भी गाउं में रहे हो वो और विश्णु तो आज भी सिकंद्रा रहूं में रहता है अपनी धर्ती पे ये भी गाउं से निकला तमाम लोग ये शेहर से आया बस अज्जन से ने ने वो तो हमारा सबसे प्राचीन शेहर है इसलिए वो रात को दादा जी के पाँफ दबाना आधी रात को उटतर भौकते वे कुट्टों को भगाना है मशाद्रा में ये मैंने बहुत किया बापन गरवाले ने मुझे इसी काम के लिए रखा गया मतलब मैं उन्हें कुट्टे बोलते तभी याद आता था कुट्टे बोले बबलो बबलो समझ जाता था का अगली भूमी का गया मेरा उनसे इतना कुट्टा चारा हो गया था कुट्टा चारा हो सकता है तो कुट्टा चारा क्यों नहीं हो सकता क्यों नहीं होना भी चाहिए आजकल हमारे जितने एनिमल लवर्ड है मैं उनसे ख्षमा चाहते हुए आप प्यार करो एनिमल्स से हमें मजबूर तो मत करो हमें ढर लगता है हम क्या करें पिर आप दरूर प्यार करो हमें ढर लगता है हमें नहीं जमता है तो कैसे करें उनके घर जावें काते गान है, आपको दोड़ी कातेगा, मैं काते गाते काते काइन, फिर आसपासalityघूंतार्णा, अब आपको नास्ता सामने जा जो इन दो, तर वो बैटा अब चाच्लिक या कैसे पिटा जी ठीक है? अब बातुम आज जो, विख ले लिजे, नहीं नहीं मेरे चाचा जी गर पे मैं गया उन्होंने एक पाली उसका नाम रखा डिंपी डिंपी लोड हा देखो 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 भाईया आए है यार ये को मैं तो बड़ा ही बगाते हुआ हम एक दूसरे की भाशा समझने लगे थे वी यूज तो अंडरस्टेंड इच अधर's language and feelings मैं आता तो वो समझ जाते है वो आता तो मैं समझ जाते है बापो एक महलने में लुझे अंग्रेजी बोलने वाले मिले खुते हाँ हाँ वो हमारे अंग्रेजी को प्रोफेसर थे हैं ये पाले वे थे आस पास को तो पहला आया मुझे देखके बोला हूँ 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 कौन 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 दूसरा हाऊ कैसे तीसरा वाए क्यों चौथा बोला शैलेश लोडाय अपने घर जा रहा है सब मिलके बोले ओ वो रात को दादाजी के पहाँ दमाना आप समझ में आया पैसे क्यों लेता हूँ पैसे लेता हूँ वो आजी रात को उटकर धौकते में कुत्तों को भगाना वो दिवाली पे पटाके चलाना बेहन से लड़ना चोटी खीचना भईया तंग करता है कहकर के रोना फिर भी स्नेह का धागा नहीं खोना जुन्तिकी में होता क्या था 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 वो कॉमर्स और मम्मी का सर्वियों में स्वेटर बुनना मेरे पास बहुत मुझे अपना गर्व से कहता हूँ साब मेरी माँ 1988 से विकलाम है 1988 उनका एक्सिदेंट हुआ और बहुत सारे उनसे वो आज भी बैसाथियों पर है आज तक 2017 मैं कहता हूँ कि मेरे पिताजी न अगर मुझे पीटा तो बहुत अच्छा किया अगर उनने वो नहीं किया होता तो मैं आज यहां नहीं होता मेरी माँ ने मुझे सर्वियों में हर दिन का साथ दिन के साथ स्वेटर होते थे उनके हाँ से बुनेवे स्वेटर में मुझे कभी ठंड नहीं लगी मुझे कभी ठंड मैं आज भी होंगे शेले चोड़ा कितनी बड़े स्टार कारिक्रम हो, मैं दुनिया में कहीं भी हूँ, मेरा पहला फोन उनको होता है, शात्म करने के बाद उनको तो स्टेप सी उतरने के बाद पहला फोन उनको होगा, इसलिए होगा जिए मारे पता होना चाहिए कि बेटा कहा है वो मम्मी का सर्जियों में स्वेटर पुनना, वो कॉमर्स और साइंस दो ही सब्जेक्ट्स में से एक का चुनना, फिक्स था, हमारे पिता जी का अपने नियम, या पार करना है कॉमर्स लो, नमबर अच्छे आए हैं साइंस लो, आर्ट्स तो गठे लेते हैं, खुदी, मैंने का आपके का सब्जेक्ट्स थे, दो जापट पड़ी, मैं समझ गया उनके पास आर्ट्स थी, वो मम्मी का सर्जियों में स्वेटर पुनना, वो साइंस और स्वामर्स दो ही सब्जेक्ट्स में देख कर चुनना, वो बेहन से लगना, चोटी कीशना, भईया तंक करता है, कहकर के रोना, फिर भी स्नेय का धागा नहीं खोना, वो स्लीपर क्लास में धक्के खाते वे जाना, वो सुराही की मिट्टी की गंग के साथ पानी पीना, वो बेलस, बेफिक्र, मस्त, बेवज़े जीना, सचच बताना यार, मिस करते हो के नहीं, और ये कविता, ये कविता मैंने सिर्फ इस लिए सुनाई, कि अभी भी वक्त बाकिये मेरे भाई, कब तक वक्त और अपने हाथों मजबूर रहोगे, मिलो पुराने दोस्तों से कहो ना यार मिले भूल जाओ ये शिक्वे के ले जीलो जिन्दगी को एक बार फिर से जीलो जीवन का ये अमरत फिर से पीलो ताकि तुम्हारा अतीद तुम्हारे वरतमान से ये न कहे कि टुकडा टुकडा किरस्ते हो के नहीं और मुझे तुम से ये न पूछना पुड़े सचच बताना यार मिस्स करते हो कुछ